Jha Kamna Mit Jaaye. उस साल कड़ाके की सर्दी थी। इस सर्दी के साथ ही तुषारापात होने से वन उपवन, पेड़ पौधे सभी सूख गए। हरियाली का एक तिनका भी नजर नहीं आता था। ऐसे में भला देव मंदिरों में पूजा अर्चना के लिए पुष्प कहाँ मिलते। सभी हताश थे और साथ में हतप्रभ भी। किंतु न जाने कैसे सुदास माली के सरोवर में एक कमल खिल उठा। ऐसा विहंसता हुआ कमल तो कभी शरद ऋतु में भी नहीं खिला था। सुदास का हृदय प्रसन्नता से उमग उठा, क्योंकि अब उसे मनमाना मूल्य पाने का अवसर सुलभ हो रहा था। प्रातः होते ही उसने कमल का फूल तोड़ लिया। उसे लेकर वह राजमहल की ओर चल पड़ा। राजभवन के द्वार पर पहुंचकर उसने राजा को संदेश भेजा। संदेश में कहलवाया कि वह एक ऐसा कमल पुष्प लाया है जो बेजोड़ और बहुमूल्य है। तभी एक आगंतुक उधर से आ निकला। कमल पुष्प पर नजर पड़ते ही उस पर मुग्ध हो गया। उसने माली से पूछा, क्या यह बिक्री के लिए है? माली बोला, पर मैं तो इसे महाराज धीराज को अर्पित करना चाहता हूँ। आगंतुक ने कहा, दरअसल बात यह है कि भगवान तथागत आज इस नगर में पधारे हैं। तुम तो अपने इस पुष्प का मूल्य बताओ। मैं तो इसके बदले एक स्वर्ण मुद्रा पाने का आशा लेकर आया हूँ। मुझे यह मूल्य स्वीकार है। आगंतुक के स्वर में उत्साह आ गया। उसी समय अचानक महाराज प्रसेनजीत नंगे पांव राजमहल से निकले। वे भी भगवान तथागत के दर्शनों के लिए जा रहे थे। सुदास माली के हाथों में यह अनोखा कमल पुष्प देखकर वे बड़े आनंदित हो गए। वहीं रुकते हुए उन्होंने पूछा, माली, इस पुष्प का क्या मूल्य लगाते हो? राजन, पुष्प तो मैं इन्हें बेच रहा हूँ। किस मूल्य पर? एक सुवर्ण मुद्रा के बदले। मैं तुम्हें दस स्वर्ण मुद्रा देता हूँ, तो मैं बीस दूंगा। आगंतुक महाराज का अभिवादन करते हुए बोला। कौशल नरेश भौचक्के रह गए। उन्हें चकित होते देखकर आगंतुक कहने लगा, आज हम दोनों ही भगवान बुद्ध के दर्शन हेतु जा रहे हैं। इस समय हम दोनों ही उनके भक्त हैं। न राजा न प्रजा, अतएव आप मेरी इस धृष्टता को क्षमा करेंगे। उदार मना महाराज प्रसन्नजीत के चेहरे पर मुस्कान बिखर गई। वह बोले, सच कहते हो भक्तराज, किंतु मैं चालीस सुवर्ण मुद्राएं दूंगा, तो मैं अस्सी दूंगा। कमल पुष्प की इस तरह बढ़ती हुई कीमत देखकर माली चकित था। उसके समझ में नहीं आ रहा था कि यह पुष्प अचानक ही इतना कीमती कैसे हो गया। अगले ही पल उसके मस्तिष्क में न जाने क्या विद्युत सा कौंध गया और वह निश्चय करके बोला, आप लोग मुझे क्षमा करें, मैं किसी भी मूल्य पर यह बिक्री नहीं करूंगा। इतना कहकर वह चल पड़ा। नगर के बाहर निकलकर वह सोचने लगा, जिन भगवान बुद्ध के लिए एक साधारण पुष्प की इतनी अधिक कीमत चुकाने के लिए उनके भक्त तैयार हैं, क्यों न मैं यह पुष्प उनके हाथों बेचकर मुंह मांगा मूल्य पाऊं। भगवान बुद्ध की खोज करते करते वह उस जगह आ पहुंचा जहां वे वट वृक्ष के नीचे पद्मासन में बैठे हुए थे। ओहो, क्या अलौकिक सौंदर्य है, क्या नेत्र है इस तपस्वी के। इन नयनों से तो करुणा झर रही है। सुदास माली विस्मय विमुग्ध हो एक टक उस महातपस्वी को देखता ही रह गया। फिर जैसे होश आते ही वह आगे बढ़ा और उस कमल पुष्प को उसने उस परम तेजस्वी तपस्वी के चरणों में अर्पित कर दिया। भगवान बुद्ध मुस्कुराए, बोल उठे, क्या चाहते हो वत्स? भगवान, मेरी अब और कोई कामना नहीं है, माली ने अवरुद्ध कंठ से कहा, बस आप मुझे अपना लें। प्रभु की मुस्कान जैसी स्वीकृति का संदेश थी, वह उनका होकर सब कुछ पा गया। आज उसे कमल पुष्प का ही नहीं, अपने जीवन का सार्थक मूल्य मिल गया तथा वह तथागत की शरण में चला गया। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, कमेंट और शेयर जरूर करें और हमारे यूट्यूब चैनल RishiChintan को सब्सक्राइब भी कर लें। साथ ही बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहें। धन्यवाद।